जहीं दोस्तों केसे हैं आप सभी I hope सभी ठीक होंगे तो आज से हम इतिहास की lecture series प्रारंब कर रहे हैं तो हम आज की इस वीडियो में क्या क्या पढ़ने वाले हैं तो सबसे पहले हम समझेंगे इतिहास की परिभासा ठेके परिभासा क्या है फिर उसका classification देखेंगे कि इतिहा को आज हम आज की इस वीडियो में अच्छे से समझेंगे ओके दोस्तों तो सुरू करते हम तो इतिहास की अगर परिभासा की बात करें तो प्राचिन काल की घटनाओ का क्रमबध अध्यन करना ही इतिहास कहलाता है ठीके दोस्तों प्राचिन काल की घटनाओ का क्रमबध मेगा स्थोरिक मेगा स्थनीच को भारति पुरातव भाग के जनक कुन थे कनिंगम कनिंगम से बहुत बार क्विश्चन PCS एक्जाम से पूछे गए हैं इसलिए इसको विशेश तोर पर ध्यान रखना है यह मेज आप देख रहे हैं यह मेगस्थनीच की है यह चंद्रकुप्त मोरे के दरबार में आयत है ओके और इन्होंने एक गरंथ लिखा क्लासिफ्रिकेशन की वर्गी करण की कि इतिहास को कितने भागों में बाटा गया है तो यहाँ पर इतिहास को अध्यान की दरष्टी से तीन भागों में बाटा गया है फ्यान रखना है ठीक है प्रागेती हासिक काल एसा काल था जिसमें मानव को लिखने वो पढ़ने का ग्यान नहीं था ठीक है इसके अंतरगत क्या जाएगा इसके अंतरगत पासान काल आता है इसका उधरन क्या हो जाएगा पासान काल पासान काल इसका सबसे अच्छा उधरन हो जाएगा पहे, फिर आता है आद्देतियासिक काल एसा काल जिसमें मानव को लिखने वो पढ़ने का ज्यान तो था लेकिन उनके द्वारा जो लिखा गया है वो आज तक हम पढ़ नहीं पाये हैं ठीके? इसका हधारन हो जाएगा हडपस बहता ठीके? हडपस बहता अब बात आती है एतिहासिक काल की एतिहासिक काल में मानों को लिखने वो पढ़ने का ग्यान था ठीक है लिखने वो पढ़ने का ग्यान था लेकिन उनके द्वारा जो लिखा गा है वो हमने पढ़ भी लिया है ठीक है ध्यान लखना उन्होंने जो लिखा वो आज भी हमने पढ़ लिया है उधारन वेदिक काल ठीक है वेदो की जानकारी है कि नहीं हमें तो वेदिक काल इसक इतने भी काल आते हैं वो सब के सब इसी के अंदरगत आजाएंगे एतिहसिक काल के अंदरगत इससे प्रेलिम समय क्यूस्चन बन जाते हैं ठीक है इनके उधरान पूछ लेता है कि निमलिखित में से कौन सा प्रागेतिहसिक काल का उधरन है तो आंसर आजाएगा पासांड का हम प्राचिन काल मध्यकान वो अधूनिक काल में चर्चा करेंगे प्राचिन काल के गर बात करें तो सब्सक्राइब करें गया है उसके बाद 1200 से लगा के 1707 तक का काल ये माना गया है मद्यकाल को अब आपको गए सर्थ 600 से 1200 के बीच का काल कहा गया तो इसको अंधकार युग की संग्या दी गई है ठीक है, इसको भी पढ़ेंगे हम लेकिन इसे अंधकार युग की संग्या दी गई है, ओके फिर आता है अदुनिक काल, तो 1707 से लगा के 1947 तक ये पूरा इतियास हो जाएगा अधुनिक काल का, ठीक है अब प्राचिन काल के अंतरगत हम किसको पढ़ेंगे तो प्राचिन काल के अंतरगत हम पढ़ते हैं हडपा सब्चेता को, ठीक है हर से वधन तक हम continue करेंगे फिर मद्यकाल आ जाएगा मद्यकाल को दो भागों में बाटेंगे हम एक हो जाएगा सल्तनत काल ठीक है एक हो जाएगा सल्तनत काल और एक हो जाएगा मुगल काल ठीक है तो सल्तनत में हम विबिन वंसों को पढ़ेंगे जैसे कि 1947 में भारत को आजात कर देंगे ठीक है यह हमारे पढ़ने का थोड़ा करम रहेगा यह आप लोगों को ध्यान रख रहा है तो सबसे पहले हम शुरुवात करेंगे प्राचिन काल से ओके अब यह हैं हमारे प्राचिन भारती इतिहास जानने की स्रोथ तो प्राचिन भारती इतिहास जानने की स्रोथ क्या-क्या है इनको थोड़ा समझते हम तो इन स्रोथों को दो भागों में बाटा है पुरा तात्विक स्रोथ साहित्तिक स्रोथ पुरा तात्विक स्रोथ की अगर बात करें तो इसके अंतरकत आजाएगा अभिलेक, इसमारक कला, मूर्तिया, चित्रकला, सिक्के वो मुहरे, ठीक है, ये सारी चीजे जिन से हमें इतियास की जानकारी मिलती है, जैसे बहुत सारे सासकों के सिक्के मिले हैं, आसोक के अभिलेक भो ज़्यादा फेमस है, ठीक है इसमारक, जो है, स्थापतिकला, मूर्तिया, चित्रकला, इन सब से हमको उनी सासकों की जानकारी मिलती है, ठीक है, साहितिक सरोत के अगर हम बात करें, तो इसमें साहिति को दो भागों में बाट देंगे हम, भारती साहिति, विदेशी साहिति, ठीक है, भारती साहिति की बा तो आप देखो, ब्राहमन साहित देखों इिसमें चार्वेद हैं रिग्वेद ये जिरवेध, सामवेद, अतरवेद फिर साथ ब्राहमन क्रंत हैं एसर एत्रे, कोशितिकी, гोपत, तेत्रिय, सत्पत, 25, जेमिनी, ठीक है छे आरणिक हैं 13 जमीनी आतरे संखायन चंदोग्य व्रदारण्यक बारा उपनी सद हैं चंदोग्य कंठ व्रदा रण्यक इस्वासिय प्रशन ठीक है इस परकार से minutes यह 12 अपनी पुरान, पद्म पुरान, नारदी पुरान, मारकंडी पुरान, पूरी की पूरी 18 के नाम लिखे हैं, तो इन सभी को आप लोगों को एक नजर डाल लेना है, क्योंकि जब मैं इतिहास पढ़ाते जाओंगा ना, तब एक एक पर चर्चा करेंगे हम, एक एक पर, जैसे गुप इन चीजों को हम विस्तार से समझेंगे, ठीक है दोस्तों, फिर बात करें हम, ब्राह्मन अक्तर साहित्य की गरंथ की, तो इसमें बोद्ध साहित्य जेन साहित्य आ जाते हैं, ठीक है, तो इसमें सुत्त पिटक, विने पिटक, अभिधम्म पिटक, मिलिंद पन हो, आनम, बुद्ध चरित्र, जेन साहित्य में, परिशिष्टर परव, भद्रबाव चरित्र, भगवती सुत्र, कल्प सुत्र, फिर आ जाता है, लोकिक साहित्य, लोकिक साहित्य के अंतरगत, कोटिले कार्थ सास्त, कलहन की राज तरंगिनी, पनिनी कास्ट अध्याय, संगम साहित्य आ जाएगा, फिर आ जाएगा विदेशी साहित्य, विदेशी साहित्य में, रोमन लेखक, जो सिकंदर से पूरव आये थे, सिकंदर के साथ आये थे, सिकंदर के बाद आये थे, ठीक है, चीनी लेखक, फायान, हैंसंग, इत सिंग, सुंग्यून, मात्वेल, ठीक है, अरबी लेखकों की बात करें, अलसुलेमान, अलबरूनी, अलमसूदी, मारको पोलो, इबन बतुता, ठीक है, इतनी सारी चीजे हैं, जिनसे हमें प्राचिन काल की जानकारी मिलती है, अगर आप प्रेलियम्स की बात करें, तो प्रेलियम्स हमें इस चार्ट से सीधे-सीधे क्यूस्टन बन जाते हैं, ठीक है, मैं कहे रहा हूँ, इस चार्ट को अच्छे से कंठस्ट कर लेना, ठीक है, यह मैंने आप लोगों को सिर्फ नाम एसी पड़ा दिये हैं, लेकिन आप लोगों को यह याद रखना है, इन से सीधे-सीधे क्यूस्टन पूछ लिए जाते हैं, ठीक है, अब बात करते हैं हम इतिहास के महत्व की, इतिहास के महत्व की अगर बात करें, तो देखो इतिहास का बहुत ज़्यादा महत्व है, ठीक है, कैसे महत्व है, तो पहले हम साधान भासा में समझते हैं, जैसे, आप जब अधिकारी बनोगे, तो आप सबसे ज़्यादा किस से कनेक्टेड रहोगे समाज से, आपका सीधा फेस टो फेस कनेक्टेड आप क्या करोगे, समाज और सरकार, समाज और सरकार के आप बीच में कड़ी रहोगे, ठीक है, आप क्या रहोगे, समाज और सरकार के बीच की कड़ी रहोगे, आप जनता से सरकार तक बाते पहुचाओगे, सरकार से जनता तक उसका लाप पोचा होंगे ठीक है तो आपको क्या maximum time रहना है कि इससे समाज से जुड़के ठीक अब समाज से भूण के रहो गे तो समाज इक समस्याओं को समाधान करोगे ठीक है समाजिक समस्याओं बहुत सारी समयस्या हैं तो Albert Einstein कहते हैं कि अगर किसी समयस्या का समाधान करना है और मुझे उसके लिए 60 منट दिये जाए तो 60 मिनट में सर्ards 55 मिनट किसके बारे में सोचूंगा समयस्या के बारे मैं समयस्या के बारे मैं और मात्र पांच मिट लगेगे मेरे को उसके समाधन करने में, ठीक है ध्यान रखना है, अलबर्ट अइंस्टेंट पहले समस्या की जटको समझते थे उसके बाद पांच मिट में इसको समाधन कर देते थे, आप जब समाज में रहोगे तो समाज में दहेज प्रत्था हुआ, ठेके बाल विवा हुआ इस प्रकार की जो समस्या है सांप्रदाइक्ता सांप्रदाइक्ता तो बहुत बड़ी दिक्कत है ठेके सांप्रदाइक्ता यानि हिंदु-मुसल्मान के दंगे और ऐसे भी धर्मिक विवाद इसाईयों के दंगे इस टैप से मतलब जो होते रहते हैं तो आप इन चीजों को बहुत असारी से डिल कर पात हुए, ठीक है, बातारी समझ में, तो इसलिए इतिहास पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप वरतमान की समस्याओं को अगर आपको समाधान करना है, तो इसके लिए इतिहास जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़् ठीक है, अब देखो, एक्जाम में क्या लिखना है, तो एक्जाम में आप लोगों को धियान रखना है, एक्जाम में किस प्रकार से लिखना है इसको, तो मेंस के दोरान आपको लिखना है, सेक्चिक महत्व, सेक्चिक महत्व की बात करें, तो भाया, बहुत ज़्यादा से प्राचिन काल में जो अधिकारियों के वर्ग जो राजनेतिक प्रणालिया थित ही उनमें जो ग गल्तियां हुई है उनसे हमें को सीखना मिलता है सिक जानकरी नहीं एटिहास से व्यवसाइक महत्व है では क्या कि अगर हम अर्थविस्था की बात करें, तो अर्थविस्था की जो वर्तमान स्वरूप है, ये कहीं न कई पुराने धाचे की देन है, उसमें अपडेशन होता रहा है, तो वो सारी सीख भी हमको कहां से मिलती है, इतिहास से, नेतिक महत्व, बिल्कुल पुराने जितने भी म अनुसासन अत्मक महत्व, अनुसासन एक ऐसी चीज है, जो क्या करता है, आपकी विजय को निश्चित कर देता है, ठीक है, और अनुसासन हमें इतिहास से बहुत अच्छे से सिखने को मिलता है, जैसे सबसे अच्छा उधरन हो जाएगा चानक्य, चानक्य का अनुसासन सब से महान उधरन हो जाएगा इसका कि वो कितने अनुसासित थे जिस वज़े से वो इतना बड़ा empire पूरा अखिल भारती समराट उन्होंने पहला बनाया था ठीक है सांस्कृतिक महत्व तो है ही सही हमारी संस्कृति की बारे में हमें सबसे जानकारी से ही तो आती है कि हमने पूरी दुनिया को महत्मा बुद्ध जैसे महान व्यक्ति दिये हमने महत्मा गांधी जैसे महान व्यक्ति ये सब कहां से थे ठीक है महत्मा गांधी हुए महत्मा बुद्ध हुए ये सब कहां से थे तो भारत से मिलती है कि कोई समय किसका आकरमन हुआ था कौन कहां पे आया था ठीक है इस टैप से बहुत सारी जानकारिया बहुत सारी जानकारिया कौन सा मंदीर कहां पे है ये मंदीर कैसे बने ठीक है कौन से मज़ित कहां पे है कौन से मज़ित कैसे बनी ठीक है तो इस टैप से पूरी ज करेंगे तो राष्टवाद का इतिहास से बहुत अच्छा संबंद होता है तो राष्टी महत्व बहुत ज्यादा है ठीक है हमारी राष्टी गोरव धरोहर संस्कृती राष्टी अंदोलन जिन्हों हमारे देश को आजात कराया तो राष्टि अंदोलन इस प्रकार की सारी जानकारी हमें कहां से मिलती है इतिहास से ही तो मिलती है ना, यह हमारे तिरंगई का जन्म के से हुआ, भारति सविधान का जन्म के से हुआ, ठिक है, अंतरास्टी महत्व देखो हम जब इतिहास पढ़ते हैं तो विदेसों की भी जानकारी लेते हैं विदेसी साहित्यकारों को पढ़ते हैं विदेसी इतिहास कारों को पढ़ते हैं विदेसी आकरमन कारियों को पढ़ते हैं जिससे हम वहाँ की sanskriti को समझते हैं जिससे हमारा अंतरास्ती समबंध अच्छा होता है ठीक है जिसे हम इंडोनेसिया में रामलिला आज भी मना ही जाती है तो यह सब çीजें जो है यह हमें अन्य देशों से जोड़ती है ठीक है हुआ तो आपको जिस पेटर्न में लिखना है तो आप अगर चाहें में तो इस प्रकार से लिख सकते हैं या फिर आप इस प्रकार से लिखते हैं सामाजिक आर्थिक राजनेतिक, सांस्कृतिक और धर्मिक महत्वा, ठीक है, तो जैसे आपको उचित लगे, उपर एक्जाम्पल जरूर देते रहे ना, जैसे बीच-बीच में मैंने एक्जाम्पल दिये, महत्मा गांदी का, महत्मा बुद्ध का, चानक के का, नेतिकता, ठीक है, तो इस प्रका देंगे, ओके दोस्तों, तुम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद,